Dear students, in this module we are going to discuss marriage rules. वो कौन से ऐसे रूल्स हैं जिनके ज़रिए हम मैरिज के पैटर्न्स को, मैरिज के इंस्टीट्यूशन को और मैरिज के डिफरेंट एस्पेक्ट्स को डिफ़ाइन कर सकते हैं। तो डिफरेंट सोसाइटीज़ के अंदर डिफरेंट Marriage Rules जो हैं वो प्रेवलेंट होते हैं और इन डिफरेंसेस के अंदर मॉडर्नाइजेशन क्या रोल प्ले करती है, किस तरह से अक्रॉस द सोसाइटीज़ जो ग्लोबलाइजेशन है वो इन Marriage Rules को यूनिवर्सलाइज कर रही है। सो, इसके हवाले से सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि जो कन्वेंशनल या ट्रेडिशनल Marriage Rules थे वो क्या थे और उसके बाद जो मॉडर्नाइजेशन के इफ़ेक्ट की वजह से इन Marriage Rules के अंदर क्या तब्दीलियाँ आई हैं। ट्रेडिशन के ऊपर बेस करती हुई सोसाइटीज़ जो ख़ास तौर पे रिलीजियस आइडियोलॉजीज़ के ऊपर बेस करती थी, उसमें Marriage Rules के जो डेरिवेटिव सोर्सेज थे वो ट्रेडिशन थी और रिलीजियस सोर्सेज होते थे या रिलीजियस आइडियोलॉजी होती थी। लेकिन जैसे जैसे मॉडर्नाइजेशन का इफ़ेक्ट आया, ग्लोबलाइजेशन का इफ़ेक्ट आया और ख़ास तौर पे लिबरल आइडियोलॉजी जो है वो एक लाइफ आइडियोलॉजी बनती गई, वैसे वैसे जो ट्रेडिशनल Marriage Rules हैं वो डिसइंटीग्रेट होते गए और उनकी जगह पे जो मॉडर्न Marriage Rules हैं उन्होंने इनकी जगह ले ली। So marriage basically is a social institution that involves legal or religious union between two individuals, and marriage rules vary across cultures and can include arranged marriages, polygamy, monogamy and same-sex marriages. तो पाकिस्तानी सोसाइटी के अंदर भी हम देखते हैं कि जैसे बाकी कंट्रीज़ के अंदर Marriage Rules के हवाले से बड़ी तब्दीलियाँ आई हैं, उसी तरह से पाकिस्तानी माशरे के अंदर भी आपको ये तब्दीलियाँ नज़र आ रही हैं। मिसाल के तौर पे अगर हम ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ के अंदर देखें तो शायद पॉलीगैमस रिलेशनशिप्स को इतना मायूब नहीं समझा जाता था, एक आदमी जो है वो एक से ज़्यादा शादियाँ कर सकता था। आज के माशरे के अंदर हम देखते हैं कि पॉलीगैमस रिलेशनशिप्स को एक किस्म का टैबू समझा जाता है और इसके हवाले से सोसाइटीज़ जो हैं ख़ास तौर पे पाकिस्तानी सोसाइटी के अंदर एक बड़ा सख्त रिएक्शन जो है वो इंडिविजुअल को फेस करना पड़ता है। इसी तरह जो मैरिज के बाकी पैटर्न्स हैं, जैसे कि अरेंज मैरिज जो है वो शिफ्ट हुई है ज़्यादा से ज़्यादा लव मैरिज के अंदर, मैरिज बाय कंसेंट के ऊपर, और बाज़ औक़ात ये होता है कि पेरेंट्स को इन्वॉल्व कर लिया जाता है, तो it's it becomes a kind of blend marriage including both love and arrange marriage process.
फिर जो सेम सेक्स मैरिजेस हैं, चूँकि पाकिस्तानी लाइफ आइडियोलॉजी जो है इसके हवाले से बड़ी सख्ती से इसकी तरदीद करती है, तो ये मैरिजेस जो हैं मोस्ट कॉमनली वेस्टर्न सोसाइटीज़ के अंदर प्रेवलेंट हैं और वहाँ की चूँकि लिबरल लाइफ आइडियोलॉजी है, इस वजह से वहाँ इसकी प्रोविज़न मौजूद है। पाकिस्तानी माशरे के अंदर इस तरह के जो रिलेशनशिप्स हैं, ख़ास तौर पे जो ऐसे ताल्लुकात जो इस्लामिक आइडियोलॉजी से के ख़िलाफ़ हैं, उसके हवाले से एक रेजिस्टेंस पाई जाती है। In Pakistan for example we can see that most prevalent form particularly in rural areas जो है वो अरेंज मैरिजेस है, जिसमें कि जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं वो अपने बच्चों की शादियों का बंदोबस्त करते हैं। लेकिन कुछ केसेस के अंदर जो मैरिजेस हैं वो ख़ास तौर पे अर्बन एरियाज़ के अंदर marriages are arrange by the individuals as well, जिसमें उनके रोमांटिक रिलेशनशिप्स की वजह से वो ख़ुद अपने माँ बाप को ये रिश्ते प्रपोज़ करते हैं और इसी बुनियाद के ऊपर ये शादियाँ होती हैं। अरेंज मैरिजेस के अंदर जो बड़ा फ़ायदा देखा जाता है वो अलायंस बिटवीन द फैमिलीज़ देखा जाता है, क्योंकि शादी जो है वो दो इंडिविजुअल्स से हट के दो फैमिलीज़ के दरमियान रिलेशनशिप का नाम आ, होता है। ख़ास तौर पे जो अरेंज मैरिजेस हैं और रूरल एरियाज़ के अंदर प्रायोरिटी जो है वो ये होती है कि इंडिविजुअल करेक्टरिस्टिक्स की बजाय जो फैमिलियल करेक्टरिस्टिक्स हैं उनको फोकस किया जाए। आपके लिए फूड फॉर थॉट ये है कि जितने भी मैरिज पैटर्न्स हैं और ख़ास तौर पे जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, मॉडर्न मीडिया है और मॉडर्न लाइफ आइडियोलॉजीज़ हैं, ये किस तरह से हमारे मैरिज पैटर्न्स को अफेक्ट कर रही हैं और ख़ास तौर पे अगर आप पर्टिकुलरली एंटरटेनमेंट मीडिया को देखें और उसका एक कंटेंट एनालिसिस कर सकें और ये देख सकें कि कंटेंट मीडिया मैरिज और मैरिटल रिलेशनशिप्स को कैसे पोर्ट्रे करता है।